Dear students, welcome to Help TV. आज हम आपको पढ़ाएंगे Biocide action, यानी कि बायोसाइड ऐसा केमिकल जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करेगा। माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जो किलिंग होती है या उनकी इनहिबिशन होती है या उनकी ग्रोथ को एक लेवल पर रोक देना, फर्दर मल्टीप्लिकेशन ना होना या उनको कंप्लीट लाइज कर देना, उसके को डिफरेंट मैकेनिज्म्स हैं। मुख्तलिफ बायोसाइड्स होते हैं, मुख्तलिफ केमिकल्स होते हैं, मुख्तलिफ सब्सटेंसेस होते हैं, उनका डिफरेंट मोड ऑफ एक्शन होता है। तो सबसे पहले आता है, सबसे पहला जो इनका एक्शन होता है वो होता है protein denaturation. सबसे पहला क्या होता है? Protein denaturation. Actually होता यह है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म में जो प्रोटीन्स अरेंज्ड होती हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म में जो प्रोटीन्स अरेंज्ड होती हैं, वो सबसे पहले तो उनमें प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है, उसके बाद सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है, उसके बाद में टर्शरी स्ट्रक्चर होता है। तो इन प्राइमरी स्ट्रक्चर में, सेकेंडरी स्ट्रक्चर में, टर्शरी स्ट्रक्चर में एक्चुअली आयोनिक बॉन्डिंग होती है, हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शंस होती हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग्स होती हैं, डाइसल्फाइड बॉन्डिंग्स होती हैं। तो protein denaturation में जो केमिकल्स जिनका mode of action protein denaturation में होगा, तो वो क्या करेंगे, इन प्रोटीन्स की जो है वो इनका ये जो स्ट्रक्चर होता है, स्पेशली ये स्ट्रक्चर, इसको डिसरप्ट कर देंगे। इसका डिसरप्ट होने की नतीजे में प्रोटीन क्या हो जाएगी, वो डीनेचर हो जाएगी। तो उस प्रोटीन डीनेचर होने की वजह से वो ऑर्गेनिज्म जो होगा वो उसकी या तो उसकी डेथ, उसकी रेप्लिकेशन या मल्टीप्लिकेशन या बायोसिंथेटिक प्रोसेसेस जो है वो रुक जाएंगे, या उसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। अब उसके बाद है sulfhydryl groups disruption. तो होता यह है कि ऐसे सब्सटेंसेस जिनमें, ऐसी प्रोटीन्स जिनमें सिस्टीन अमाइनो एसिड होता है, तो होता यह है कि सिस्टीन अमाइनो एसिड उसमें जो है फ्री सल्फहाइड्रल, उसके अमाइनो एसिड के फ्री एंड पे फ्री ऐसे sulfhydryl ग्रुप्स होते हैं, ऐसे फ्री एंड्स होते हैं। ये फ्री एंड्स हैं, ये क्या है, फ्री एंड्स है, जो कि केमिकल रिएक्शन में हिस्सा लेते हैं। तो क्या करते हैं फिर, इनकी क्या हो जाती है, ऑक्सीडेशन। कुछ ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो इनकी ऑक्सीडेशन कॉज करवाएंगे, जो क्या करवाएंगे, इनकी ऑक्सीडेशन करवाएंगे, जिसके नतीजे में ये ऐसे बॉन्ड बना लेंगे। ये क्या कर लेंगे, ये बॉन्ड बना लेंगे और टू हाइड्रोजन निकल आएंगे, ठीक है। देखिए बॉन्ड बनने के नतीजे में क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन के नतीजे में ये sulfhydryl ग्रुप्स की ये डिसरप्शन हो जाएगी और ये अब रिएक्टिव नहीं रहेंगे। तो तीसरा जो है वो ये जो फ्री है, ये जो फ्री होता है ये रिड्यूस्ड फॉर्म में होता है। ये क्या होता है, रिड्यूसेस की जब ऑक्सीडेशन होगी, इसकी जब ऑक्सीडेशन होगी ये बॉन्ड, तो ये ऑक्सीडाइज सिचुएशन में हो जाएगा। तीसरा होता है DNA damage. अब ये जो DNA damage होती है, DNA damage तीन तरीके से होती है। एक तो आयोनाइजिंग, एक तो ionizing radiations, ultraviolet light और डीएनए रिएक्टिंग केमिकल्स। ये सारे तरीके जो <clears throat> किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो जेनेटिक कंटेंट होता है या जो डीएनए होता है उसको डिसरप्ट करते हैं, जिसमें आयोनाइजिंग रेडिएशन जैसा कि गैमा रेज, एक्स रेज क्या करती हैं, न्यूक्लियर जो क्रोमोसोम होते हैं या न्यूक्लियर मटेरियल जो होता है, जो डीएनए होता है उसमें ब्रेक्स लाते हैं। इसके अलावा अल्ट्रावायलेट लाइट भी ये करती है और डीएनए के जो रिएक्टिंग केमिकल्स होते हैं वो भी क्या करते हैं, डीएनए को क्या कर देते हैं, डैमेज कर देते हैं। नतीजतन क्या होता है, एज अ रिजल्ट डीएनए जब डैमेज होगा तो सेल भी डैमेज होगा और जो जिस बैक्टीरिया, जिस वायरस, जिस फंजाई पे आप <clears throat> इसका एक्ट करवा रहे हैं तो उसकी क्या अल्टीमेटली उसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। उसके बाद आता है Chemical antagonism. Chemical antagonism एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Chemical antagonism में यूं होता है कि कोई भी जो है वो रिएक्शन हो रहा होता है, जैसा कि कोई रिएक्शन होता है, रिएक्शन में कुछ रिएक्टेंट्स होते हैं और कुछ क्या होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं। जैसा कि A plus B ये रिएक्टेंट्स हैं तो रिजल्टेंट्स क्या होंगे, C plus D। तो इस रिएक्शन को चलाने के लिए इधर क्या होता है, एंजाइम होता है, एंजाइम होता है। एंजाइम के ऊपर जाके ये सबस्ट्रेट बाइंड करते हैं। एंजाइम के ऊपर सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट्स होती हैं जो कि सबस्ट्रेट को रिकॉग्नाइज करती हैं। तो इसके लिए जब ये जाके एंजाइम्स के ऊपर अटैच होगी तो एंजाइम इनको कन्वर्ट करेगा A plus B को C plus D, यानी कि रिएक्टेंट्स को प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करेगा। तो Chemical antagonist कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो एंजाइम की एक्टिव साइट पे जाके बाउंड कर जाते हैं। तो क्या करते हैं, तो एंजाइम उनको एंजाइम की एक्टिव साइट पे जाके बाउंड कर जाते हैं। तो नतीजतन क्या होता है कि इस सबस्ट्रेट के बजाय वो वाला जो एंटागोनिस्ट है वो जाके यहाँ बाइंड कर जाएगा, तो प्रोडक्ट कोई नहीं बनेगा। तो क्या होगा, प्रोडक्ट कोई नहीं बनेगा, प्रोडक्ट कोई नहीं बनेगा तो जो प्रोडक्ट चाहिए होता है सेल को, वो प्रोडक्ट उसकी सिंथेसिस रुक जाएगी। उसकी जब सिंथेसिस रुक जाएगी तो क्या हो जाएगा, वो सेल क्या हो जाएगा, उसकी सबसे पहले तो उसकी ग्रोथ रुकेगी, ग्रोथ रुकने के नतीजे में उसकी बाद में डेथ हो जाएगी। ये Chemical antagonism एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पांचवें नंबर पे आता है Cell membrane and cell wall. होता यह है कि जितने भी बैक्टीरिया होते हैं उनकी एटलीस्ट Cell membrane तो हर किसी में होती है। कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जिनकी cell wall होती है, कुछ में नहीं होती और कुछ में बहुत कम मिकदार में होती है। तो क्या होता है, cell membrane basically cell membrane में की स्पेशल स्ट्रक्चर मैंने आपको अपने लेक्चर में, पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताई थी। तो Cell membrane basically regulate करती है जो सॉल्यूट्स जितने भी होते हैं, जो इंटरसेलुलर सब्सटेंसेस, उनकी रेगुलेशन को वो कंट्रोल करती है। तो होता यह है कि जब Cell membrane के कुछ स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब कर लिया जाएगा स्पेशल केमिकल्स यूटिलाइज करके, स्पेशल केमिकल्स अप्लाई करके, तो क्या होगा, Cell membrane उस सेल का जो इंटरनल एनवायरनमेंट होता है उसको बैलेंस नहीं रख पाती। हो सकता है बहुत ज़्यादा सॉल्वेंट अंदर मूव कर जाएगा, उसकी ऑस्मोटिक बर्स्ट हो जाए, या इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस की वजह से उसकी उस सेल की डेथ हो जाए, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसकी हम डेथ करवा रहे हैं। इसके अलावा जो cell wall होती है, cell wall आपको पता है कि एक cell wall जो होती है वो बैक्टीरिया के, ये बैक्टीरिया इसकी आउटर होती है और क्या करती है, इसको एक शेप देती है, इसकी रिजिडिटी देती है और ये सेल को ऑस्मोटिक लाइसिस से बचाती है, सेल की ऑस्मोटिक लाइसिस से बचाती है। तो अगर इस cell wall की जो बैक बोन्स होती हैं, जो शुगर्स होती हैं, उनको सिंथेसाइज ना होने दिया जाए या उनको ब्रेक कर दिया जाए, तो cell wall यहाँ से अगर ब्रेक हो गई, cell wall अगर यहाँ से ब्रेक हो गई, फर्ज किया ये cell wall यहाँ से ब्रेक हो गई, तो उसके नतीजे में क्या होगा, जितने भी फॉरेन सब्सटेंसेज हैं वो क्या हो जाएंगे, अंदर आ जाएंगे। जैसा कि लाइसोजाइम्स, ये इजीली एग्जांपल है उसकी, इजीली अंडरस्टैंडेबल एग्जांपल है। लाइसोजाइम्स जो होते हैं वो cell wall को डिस्टर्ब कर देते हैं। cell wall को डिस्टर्ब होने के नतीजे में जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं या सॉल्यूट्स होते हैं फ्रीली मूव करते हैं सेल के अंदर। तो सेल क्या होता है, सेल स्वेल होते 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 सेल की ऑस्मोटिक बर्स्ट हो जाती है। सेल की क्या हो जाती है, ऑस्मोटिक बर्स्ट। ये जनरल मैकेनिज्म थे कि ऐसा केमिकल, ऐसा सब्सटेंस जिसको आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे अप्लाई करते हैं तो वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की या तो ग्रोथ को रोक लेता है या उनकी डेथ कर देता है, या दोनों, पहले दोनों सिचुएशन में, या दोनों सिचुएशन काज कर सकता है। या पहले ग्रोथ को रोकेगा, वो एक लेवल पे ले आएगा, ग्रोथ को रोकेगा यानी कि स्टेटिक सिचुएशन में ले आएगा, उसके बाद उसकी क्या कर देगा, डेथ काज कर देगा। तो इसको कहते हैं Biocide action. तो बायोसाइड जो होता है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का किलिंग सब्सटेंस होता है। उसका मोड ऑफ एक्शन सेल के अंदर कैसे होता है, उसका मोड ऑफ एक्शन, कोई भी सेल है, कि ये सेल है, इसके अंदर कैसे होगा बायोसाइड का एक्शन, यहाँ पे कैसे होगा। तो बायोसाइड का एक्शन में जो सबसे पहले चीज हमने पढ़ी वो protein denaturation. इस सेल्स के अंदर जितनी भी प्रोटीन्स होंगी उन प्रोटीन की डीनेचुरेशन, प्रोटीन बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, स्ट्रक्चर प्रोटीन भी हो सकती हैं। जब स्ट्रक्चर और बायोसिंथेटिक मशीनरी डिसरप्ट हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, वो प्रोटीन डीनेचर हो जाएंगी और सेल की डेथ ही हो जाएगी। उसके बाद जो sulfhydryl ग्रुप्स होते हैं, यानी कि सिस्टीन अमाइनो एसिड के जो सिस्टीन रेजिड्यूज होते हैं, उन वो जो फ्री एंड्स होते हैं वो बायोलॉजिकली एक्टिव होते हैं। जब उनकी आपस में ज्वाइनिंग करवा दी जाती है तो वो क्या हो जाते हैं, उनकी ऑक्सीडेशन के नतीजे में वो क्या हो जाएगी, वो बहुत सारे केमिकल रिएक्शन में वो एंजाइम हिस्सा नहीं ले सकेगा तो सेल की डेथ हो जाएगी। इसके अलावा DNA damage, DNA genetic material अगर इसको डैमेज कर दिया जाए थ्रू आयनाइजिंग रेडिएशन जैसा कि एक्स रेज, गैमा रेज और अल्ट्रावायलेट लाइट और डीएनए रिएक्टिंग केमिकल्स, ओके, तो क्या करते हैं कि ये डीएनए को डैमेज कर देंगे। जब जेनेटिक मटेरियल डैमेज हो गया तो सेल ऑटोमेटिकली डैमेज होगा और उसकी डेथ हो जाएगी। उसके बाद Chemical antagonism. Chemical antagonism में हमने ये देखा कि जो एंजाइम होते हैं उन एंजाइम में सबस्ट्रेट के अलावा कोई ऐसा केमिकल जो होता है वो उनके साथ जाके बाइंड कर देता है और सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट्स नहीं बनते। इनमें आगे फिर दो टाइप्स हैं, इनमें आगे दो टाइप्स हैं। कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो ऐसे एंजाइम्स में जाके, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस या केमिकल्स होते हैं जो एनर्जी यील्डिंग प्रोसेस है, जैसा कि ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन हो गया, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, इनमें जाके उसको इनहिबिट कर देते हैं और सेल जो है वो एनर्जी नहीं प्रोड्यूस कर सकता। एनर्जी ना प्रोड्यूस करने के नतीजे में सेल की क्या हो जाती है, लैक ऑफ एनर्जी होने की वजह से उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। और दूसरे कुछ ऐसे होते हैं जो कि बैक्टीरियल न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस या बैक्टीरियल डीएनए रेप्लिकेशन के दौरान जो एंजाइम्स इस्तेमाल होते हैं उनमें जाके एज एनालॉग उन एंजाइम्स में जाके सिंथेटिक एनालॉग जाके उधर जाके बाइंड कर जाते हैं और वो ना रेप्लिकेशन होती है ना प्रोटीन सिंथेसिस होती है, जिसके नतीजे में सेल की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। इसके अलावा जो Cell membrane और cell wall इंटीग्रल कंपोनेंट है, अगर इनको डैमेज कर दिया जाए, Cell membrane को डैमेज कर दिया जाए या cell wall को डैमेज कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा, ये जो सेल होगा, इंटीरियर सेल का जो प्रोटोप्लास्ट होगा या प्रोटोप्लाज्म हो गया, सेल के अंदर जो मटेरियल है वो एनवायरमेंटली इन्फ्लुएंस्ड होगा और सॉल्यूट्स हो सकता है या सॉल्वेंट ज़्यादा मिकदार में अंदर सेल के अंदर दाखिल हो जाए, जिसकी वजह से ऑस्मोटिक बर्स्ट भी हो सकती है और भी की वजह से बर्स्ट हो सकती है। जैसा चलो उसके बाद कुछ टेक्निकल टर्म्स ऐसी हैं जिनका आपको मालूम होना बहुत ज़रूरी है, जो कि माइक्रोबायोलॉजी में, माइक्रोबायोलॉजी लैब में, माइक्रोबायोलॉजी के कोर्स में, मेडिकल साइंसेज में, लैब्स में और मुख्तलिफ दीगर इंस्ट्रूमेंट्स के यूज़ में जब यूज़ करते हैं तो वो इस्तेमाल है। सबसे पहले जो है वो स्टेरिलाइजेशन है। वो क्या है, सबसे पहला क्या है, स्टेरिलाइजेशन। स्टेरिलाइजेशन होता है बेसिकली कोई भी सब्सटेंस, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, कोई भी सब्सटेंस है, कोई भी फ्लूइड, स्टेरिलाइजेशन होता है this is the killing of, This is the killing of किसी भी मटेरियल से, मतलब कोई सब्सटेंस है, कोई मटेरियल है, कोई ऑब्जेक्ट है आपके पास, ठीक है, तो उस पे उसमें कोई भी लिविंग मटेरियल होगा, कोई भी माइक्रो बायोलॉजिकल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा, कोई फंजाई होगा, कोई स्पोर होगा, उस सब को किल करने को स्टेरिलाइजेशन कहते हैं। यानी कि sterilization the removal of all the living forms in that object, ठीक है। स्टेरिलाइजेशन ये हो गया कि यानी कि it is a killing of all livings, ये क्या हो गया? स्टेरिलाइजेशन। उसके बाद होता है कि एक और टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है, उसको कहते हैं डिसइंफेक्शंस। क्या होती है? डिसइंफेक्शन। अब स्टेरिलाइजेशन में जो किलिंग होती है, इसमें बैक्टीरिया भी होते हैं, फंजाई, प्रोटोजोआ, वायरस, स्पोर्स, और क्या होते हैं? स्पोर्स। जबकि डिसइंफेक्शन में क्या होता है कि डिसइंफेक्शन में किलिंग ऑफ सिर्फ pathogenic bacteria from an object. तो पैथोजेनिक बैक्टीरिया, वायरस एटसेट्रा। इसमें डिसइंफेक्शन और स्टेरिलाइजेशन में क्या फर्क है कि इसमें डिसइंफेक्शन में सिर्फ पैथोजेनिक बैक्टीरिया और पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल किया जाता है, एक्सेप्ट स्पोर्स। एक्सेप्ट स्पोर्स, जो बैक्टीरियल स्पोर्स होते हैं उनको डिसइंफेक्शन के जरिए नहीं किल किया जा सकता। अब जो एक और मैकेनिज्म है वो पास्चराइजेशन है। वैसे हम लाइन ड्रा कर लेते हैं। ये एक और मैकेनिज्म है, वो क्या है? पास्चराइजेशन। पास्चराइजेशन बेसिकली लुइस पास्चर ने डिस्कवर किया जाने वाला एक प्रोसेस है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको डिटेल से पढ़ेंगे। Pasteurization basically is applied for milk and cheese, जिसमें क्या किया जाता है कि इसको एक स्पेसिफिक टेम्परेचर तक इसको बॉयल किया जाता है, स्पेसिफिक टेम्परेचर में स्पेसिफिक टाइम के लिए, जिसके नतीजे में most of the pathogenic bacteria या तो वो किल हो जाते हैं या उनकी जो रेप्लिकेटिव कैपेबिलिटी होती है या उनकी जो बायोसिंथेसिस होती है वो क्या होती है, बहुत मिनिमम लेवल तक चली जाती है, जिसके नतीजे में जो है वो कोई बीमारी काज नहीं कर सकते या वो कोई इन्फेक्शन काज नहीं कर सकते। इसके अलावा जो नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है वो है बैक्टीरिसाइडल। बैक्टीरिसाइडल बैक्टीरिसाइडल, बैक्टीरिसाइडल का मतलब होता है किलिंग। ये एक ऐसा मैकेनिज्म है जिसमें बैक्टीरिया को किल कर दिया जाता है, कंप्लीटली बैक्टीरिया को किल कर दिया जाता है। और एक और टर्मिनोलॉजी होती है उसको इसी के अपोजिट, उसको कहते हैं bacteriostatic, bactericidal and bacteriostatic. Bactericidal में बैक्टीरिया को किल कर दिया जाता है, बैक्टीरिया को क्या कर दिया जाता है, किल कर, जबकि बैक्टीरियोस्टेटिक में उनको किल नहीं किया जाता, लेकिन जब उनकी ग्रोथ को वो क्या किया जाता है, रोक दिया जाता है, ग्रोथ को रोक दिया जाता है और फर्दर मल्टीप्लिकेट नहीं कर सकते। वो क्या कर सकते हैं, फर्दर बैक्टीरिया वो फर्दर मल्टीप्लिकेट नहीं कर सकते। इसके अलावा एक टर्मिनोलॉजी है सेप्टिक, सेप्टिक, एसेप्टिक। सेप्टिक क्या होती है? सेप्टिसीमिया भी इसको क्लिनिकल कंडीशन में कह सकते हैं। सेप्टिक होता है बेसिकली जो बायोलॉजिकल फ्लूइड या बॉडी के ऐसे हिस्से जहाँ पे पैथोजन नहीं होने चाहिए, वहां में अगर कोई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की मौजूदगी हो, वहां प्रेजेंट हो, तो उसको क्या कहते हैं, सेप्टिक कंडीशन। उसको क्या कहते हैं, septic condition. For example blood aseptic होता है। ब्लड में क्या होता है, ब्लड में कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होना चाहिए नॉर्मली, तो अगर उसमें बैक्टीरिया का कल्चर में पॉजिटिव आ जाए या डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी में पॉजिटिव आ जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, सेप्टिक या सेप्टिसीमिया। एसेप्टिक में ये होता है कि ए का मतलब होता है बगैर, यानी कि कोई टिश्यू है, कोई फ्लूइड है, उसमें बैक्टीरिया मौजूद ना हो तो उसको हम क्या कहते हैं कि एसेप्टिक कंडीशन। और एंटीसेप्टिक कंडीशंस कौन सी होती हैं, एक और होती है एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक वो होता है कि जो सेप्टिक कंडीशंस से फ्लूइड को एसेप्टिक कंडीशन में ले आए, जो क्या करे, सेप्टिक कंडीशन से किसी फ्लूइड में बैक्टीरिया का ग्रो कर रहे हैं, उससे वो उसको रिमूव करके एसेप्टिक कंडीशन में ले आए, तो उसको क्या कहते हैं हम, एंटीसेप्टिक। कोई फलाना कोई सब्सटेंस एंटीसेप्टिक है। उसके अलावा कुछ सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं, तो टर्मिनोलॉजी है प्रिजर्वेटिव। प्रिजर्वेटिव सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं कि जो बैक्टीरिया किसी भी सब्सटेंस में, किसी फूड में बेसिकली इस्तेमाल होते हैं, ऐसे केमिकल्स होते हैं जो बैक्टीरिया की जो ग्रोथ होती है, बहुत सारी बैक्टीरिया को किल कर देते हैं, लेकिन उनकी ग्रोथ को रोक देते हैं, उनकी ग्रोथ आगे नहीं हो पाती, जिसके नतीजे में बैक्टीरिया वो सब्सटेंस जो होता है वो बैक्टीरिया फ्री हो जाता है। उसके बाद एक एंटीबायोटिक, ये इसके बारे में तो हम तफसील के साथ आगे पढ़ेंगे, लेकिन एंटीबायोटिक के बारे में जैसे कि आपको बता दूं कि एंटीबायोटिक, एंटी मतलब अगेंस्ट, बायोटिक मतलब लिविंग। माइक्रो ऑर्गेनिज्म के खिलाफ जो अप्लाइड की जाने वाले सब्सटेंसेस होते हैं या एंटी बैक्टीरियल ड्रग्स होती हैं या एंटीबायोटिक्स होती हैं, उनका मोड ऑफ एक्शन ये होता है कि वो बैक्टीरिया के मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ सेलुलर कंपोनेंट्स में जाके एक्ट कर रहे होते हैं। कुछ जाके राइबोसोम्स में एक्ट करेंगे, कुछ प्रोटीन्स में एक्ट करेंगे, कुछ उसके डीएनए में एक्ट करेंगे, कुछ cell wall पे एक्ट करेंगे, कुछ Cell membrane पे एक्ट करेंगे, तो इसकी ऑस्मोटिक फ्रेजिलिटी को कॉज करेंगे। उसके नतीजे में क्या होगा कि बैक्टीरिया की क्या हो जाएगी, या तो वो ग्रोथ करना रुक जाएंगे, वो बैक्टीरियो स्टेट, कुछ एंटीबायोटिक बैक्टीरियोस्टेटिक होंगी और कुछ बैक्टीरियोसिडल होंगी। और तो कुछ बैक्टीरिया जो है उनके स्पेसिफिक एक्शन होता है, कुछ बैक्टीरिया में जाके ये बैक्टीरियोस्टेटिक यानी उनकी ग्रोथ को रोक देंगे और कुछ को किल कर देंगे, बिल्कुल होली उनको किल कर देंगे, इनको क्या कहते हैं, एंटीबायोटिक। तो ये था आज का हमारा ये दूसरा सेक्शन में sterilization, disinfection, pasteurization, bactericidal and bacteriostatic, septic, aseptic and antiseptic, उसके अलावा प्रिजर्वेटिव एंड एंटीबायोटिक के बारे में मैंने आपको बताया। अगर इससे रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप हमें ज़रूर ईमेल कर सकते हैं। अगले नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.